हेलो बच्चों, welcome to AP sir classes. AP sir class के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करते हैं। फाइनली आज का ये वीडियो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट के लिए है, क्योंकि कई बच्चों का कमेंट था कि सर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट को तो बताते ही हैं, कुछ वीडियो बनाइए जो कि इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट को भी समझ में आए। ठीक है, तो फाइनली आज उन्हीं के लिए वीडियो है। जो लोग क्लास टेंथ में हैं वो इस वीडियो को ध्यान से देखें, क्योंकि क्लास टेंथ का पहला चैप्टर मैंने यहाँ कवर कराने की बात की है, जो Chemical Reaction And Equation आपका जो चैप्टर है इसके बारे में। तो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हैं कि केमिकल रिएक्शन पहला हम समझेंगे कि केमिकल रिएक्शन क्या होता है, इसको ध्यान से समझेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं the process in which new substance with new properties are formed और formed form one or more substances is called chemical reaction. तो जैसे कि एग्जांपल के रूप में मैं आपको बताऊं कि जब ऐसा कोई प्रोसेस होता है, जब कोई प्रोसेस होता है जिसमें हमारा जो एक न्यू सबस्टेंस रहता है, जो सबस्टेंस हमारा पदार्थ रहता है न्यू सबस्टेंस, उससे मिल करके क्या होता है, एक नया न्यू जो प्रॉपर्टीज वाला, उसी का न्यू प्रॉपर्टी वाला एक नया जो हमको सबस्टेंस मिलता है, उसी सबस्टेंस को कहते हैं केमिकल रिएक्शन। अब इस केमिकल रिएक्शन में दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, एक इंपॉर्टेंट होता है रिएक्टेंट और एक इंपॉर्टेंट होता है प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट क्या होता है इसको ध्यान समझते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं आप, द मैंने लिखा है रिएक्टेंट के लिए the substance which take parts in chemical reaction are called reactant. Simple सा मतलब यही है कि जो भी रिएक्शन के लिए, मान लीजिए हमारे पास रिएक्शन ए है और यहाँ पर मेरे पास बी है, इससे रिएक्शन करके हमने बना दिया ए बी। तो यहाँ आप देख पा रहे हो जो ए और बी मिल रहा है आपको, ये आपका होता है रिएक्टेंट और ए बी आपका क्या होता है, प्रोडक्ट होता है। तो मेरे फाइनली कहने का मतलब यही है कि जो रिएक्टेंट होता है वो पार्ट जो होता है वो केमिकल रिएक्शन को कराने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी केमिकल रिएक्शन के साझेदारी के लिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो हम लोग का प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, मैंने यहाँ लिखा है द सब, जो आप लोगों को मिल रहा है यहाँ प्रोडक्ट के लिए, तो आप देख सकते हैं the substituent, the substance which are formed in a chemical reaction car product product. तो कहने का सिंपल सा मतलब है ऐसे सबस्टेंस जो होते हैं जो हमारे किसी भी रिएक्शन को कराने के बाद जो हमें फॉर्मेट मिलता है, जो उसका पार्ट मिलता है, वो हमारे प्रोडक्ट कहलाते हैं। तो मैंने यहाँ पर जैसे आपको बता दिया, मान लीजिए हमने कार्बन लिया, ऑक्सीजन से रिएक्शन करवा दिया, तो मेरे मिलेगा क्या, कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा। तो यहाँ जो कार्बन जो आपको मिला और ऑक्सीजन मिला, ये आपका मिलता क्या है, ये आपका रिएक्टेंट होता है और ये आपका प्रोडक्ट होता है। फाइनली आप बातें समझ गए होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि एग्जाम्पल के रूप में हमारे जो रिएक्शन होते हैं, केमिकल रिएक्शन है, वो किस प्रकार से किस फॉर्मेट में हो सकते हैं, उसको ध्यान से देखिएगा। तो मैंने पहला जैसे बताया है, जिसको मैंने कहा डाइजेशन ऑफ फूड, मतलब जो हम लोग खाना खाते हैं, जो उसको डाइजेस्ट करते हैं, उसके लिए भी केमिकल रिएक्शन का प्रोसेस होता है। क्योंकि हमारे शरीर में स्टमक में, आपको पता है हमारे शरीर के स्टमक में जब भी कोई भी खाने वो खाद्य पार्टिकल आता है तो उसको क्या होता है, धीरे धीरे हमारे शरीर के अंदर एच सी एल की वैल्यू होती है, वो उससे रिएक्शन करता है, अपक्रिया करता है, अपक्रिया करके उसके पार्ट को तोड़ता है। जैसे फैट वाले पार्ट जो होते हैं वो धीरे धीरे टूट करके फैट के स्मॉल पार्टिकल्स में टूट जाते हैं। ऐसे जो प्रोटीन वाले पार्ट या फैट वाले विटामिन वाले पार्ट, सभी पार्ट जो होते हैं आपस में टूटते हैं, एक प्रकार की केमिकल रिएक्शन शो करते हैं। एंड सेकंड बात करें जो हमारे लिए रेस्पिरेशन सिस्टम है वो अभी हमारे लिए एक रिएक्शन का काम करता है। फॉर एग्जांपल अगर जो क्या करते हैं कि हम जब सांस लेते हैं हमारे शरीर के अंदर होता है ग्लूकोज की value three six S twelve O six होता है, जिसको ग्लूकोज कहते हैं। अब क्या होता है, वायु से हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीजन को यहाँ लेते हैं और लेने के बाद ये सभी आपस में रिएक्शन करके कार्बन डाइऑक्साइड और प्लस क्या करते हैं, वाटर के ड्रॉप्स बनाते हैं, ठीक है। अब वाटर के ड्रॉप के साथ यहाँ हीट भी निकलती है, कुछ हीट के भी पार्ट निकलते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ क्योंकि जो हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग सांस लेते हैं अंदर की तरफ, अंदर लेने के बाद क्या होता है, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर पहले से ही ग्लूकोज की वैल्यू मौजूद होती है, उपस्थित होती है, तो वहाँ क्या करता है वो दोनों आपस में रिएक्शन करते हैं और रिएक्शन करके कार्बन डाइऑक्साइड और जल के अंश बनाते हैं। जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, जल के अंश जो कि हम निकालते हैं, मुंह से बाहर निकालते हैं, ये जल का अंश हमें गर्मियों के मौसम में नहीं दिखता, क्योंकि गर्मियों के मौसम में हमारा वातावरण एकदम गर्म होता है, जिसके कारण जल के अंश हमें नहीं दिखते हैं। लेकिन ठंडियों के मौसम की बात करें, जो ठंडियों के मौसम में हमें देखना है तो ठंडी के मौसम में हम जल के ड्रॉप्स जो है वो आसानी के साथ दे सकते हैं भाप के रूप में, जैसा कि हम बोलते हैं तो हमारे मुँह से भाप निकलता है, आप ये समझ पा रहे हो। तो रेस्पिरेशन सिस्टम भी हम लोग का केमिकल रिएक्शन होता है। और यहाँ आप देख सकते हैं रेस्टिंग, जो हम लोग का थर्ड पार्ट है जिसको कहते हैं रोस्टिंग ऑफ आयरन। तो ये रोस्टिंग ऑफ आयरन क्या होता है इसको ध्यान समझिएगा। मतलब हम जब आयरन को गर्म करते हैं बहुत तेजी के साथ तो वो भी आप एक प्रकार का केमिकल रिएक्शन देता है, ठीक है। ऐसा लिखा है बर्निंग ऑफ मैग्नीशियम रिबन, तो यहाँ मैग्नीशियम का जो रिबन होता है उसको भी हम गर्म करते हैं, उसको भी जलाते हैं, वो भी हमारे एक प्रकार का केमिकल रिएक्शन है। ये बातें आप समझ पा रहे होंगे। और यहाँ पर लिखा है फॉर्मेशन ऑफ कर्ड, यहाँ कहने का मतलब ये आप लोगों को जो कर्ड मिला मतलब दही जो होती है उसकी बनने का जो प्रोसेस होता है, ये भी हम लोग का एक केमिकल रिएक्शन होता है। तो फाइनली केमिकल रिएक्शन जो होते हैं वो सभी के एग्जाम्पल हम लोगों ने पढ़ लिया। अब जो बातें आती हैं कि भाई केमिकल रिएक्शन होने के लिए जिम्मेदारी कैसे है, कि हम पता कैसे करें कि केमिकल रिएक्शन हुआ, तो यहाँ मतलब केमिकल रिएक्शन इन वैल्यूज, मतलब इसको पता कैसे करेंगे कि ये केमिकल रिएक्शन हो पाया है, तो ठीक है। इसका पहला जो टॉपिक वो ये होगा जो चेंज, चेंज इन स्टेट, मतलब इसमें क्या होना चाहिए, उसकी स्टेट का स्टेट बदलनी चाहिए, स्टेट उसका चेंज होना चाहिए। और सेकंड जो टॉपिक होना चाहिए वो उसका होना चाहिए जैसे उसका कलर बदलना चाहिए, उसका कलर जैसे मान लो पहले ब्लैक हो फिर उसके बाद व्हाइट हो जाए, किसी भी कलर का हो जाए। और स्टेट करने का मतलब पहले सॉलिड हो जाए फिर गैस पार्ट में आ जाए, ठीक है। मान लीजिए रिएक्टेंट हम लोग का सॉलिड हो तो प्रोडक्ट हम लोग का गैस में आ जाए, तो पता चल जाएगा कि हम लोग का रिएक्शन हुआ है, ठीक है। एंड थर्ड पार्ट अगर जो आपको देख रहे होगे, थर्ड पार्ट आपको मिल रहा है वो मिल रहा है कि change in temperature, temperature change. मतलब कभी कभी रिएक्शन ऐसा होता है कि भाई रिएक्शन कराने के लिए हमें उष्मा देनी पड़ती है, एनर्जी देनी पड़ती है, तो वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहता है, Endothermic reaction. आपको बताऊंगा पूरा का पूरा टॉपिक, लेकिन मेरे कहने का सिंपल सा मतलब यही है कि भाई एक, कुछ, कुछ रिएक्शन के लिए हमें टेम्परेचर देने पड़ते हैं और कुछ रिएक्शन के लिए हमें टेम्परेचर लेने पड़ते हैं। तो यहाँ एक्सचेंज हो रहा है ना टेम्परेचर का, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में दोनों में काम आ रहा है, ऐसे सेम बात होती है। और उसके बाद होता है एवोल्यूशन ऑफ गैस, अगर जो कहीं गैस निकली, गैस फॉर्म में निकलता है, जैसे आप बहुत रिएक्शन देखते हो मान लीजिए आपने यहाँ जेड एन देखा, एच टू एस ओ फोर या कोई भी रिएक्शन देखा, आपने देखा होगा बहुत बार हाइड्रोजन गैस जो होता है वो निकलता है। तो हाइड्रोजन गैस जो निकलना वो उसको पता लगा लेते हैं कि हाइड्रोजन गैस निकल रहा है, तो हम कह देते हैं कि किसी गैस का मतलब रिएक्शन के लिए सिंपल सा होना चाहिए कि भाई रिएक्शन हुआ है तो उसके लिए पहला होना चाहिए कि वो स्टेट बताए, कलर बताए, टेम्परेचर में चेंजिंग हो या तो फिर गैस में। अब ये नहीं कि रिएक्शन हो रहा है हम जाकर टेस्ट कर लिया, हम लोगों ने चेक लिया कि रिएक्शन हुआ कि नहीं हुआ, भाई हो सकता है वो साइनाइड हो, आप मर जाओगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं, कभी रिएक्शन को होने होते समय या कुछ भी होते समय आ, उसको टेस्ट नहीं करते हैं, बल्कि उसका निरीक्षण करते हैं, उसको समझते हैं कि उसका स्टेट हुआ है, कलर हुआ, टेम्परेचर या गैस में कौन सा पार्ट आगे हुआ है। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे जो हम लोग का पार्ट है वो ध्यान से देखिएगा। जो हम लोग का आगे पार्ट है वो ये है कि ठीक है, यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोग, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो हम लोग का यहाँ पार्ट मिल रहा है, क्योंकि अब इसके बाद आ रहा है वर्ड जो है इक्वेशन। वर्ड इक्वेशन कहने का हिंदी होता है जिसको कहते हैं शब्द समीकरण। तो वर्ड इक्वेशन आप लोगों का क्या है, पूरी की पूरी पेपर एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूँ, कहीं बाहर से मैं नहीं पढ़ाऊंगा, एक ही लेक्चर पढ़ाऊंगा इंग्लिश मीडियम का, पूरा का पूरा जो लेक्चर है एक ही वीडियो में कवर हो जाएगा, पूरा का पूरा चैप्टर आपका एक ही वीडियो में कवर करूंगा, ठीक है। तो पूरा लास्ट तक बने रहें, इसको ध्यान से देखिएगा। तो आप देख सकते हैं कि वर्ड जो इक्वेशन आप लोगों को मिला वो ये मिलेगा, जिंक मिलेगा और सल्फ्यूरिक एसिड मिलेगा, जिससे रिएक्शन करके आपको मिलेगा जिंक सल्फेट और एक होता है हाइड्रोजन गैस निकलता है। मैंने बताया था हाइड्रोजन गैस का निकलना, पता लगा लोगे कि तुरंत क्या हुआ है, ये केमिकल रिएक्शन हुआ है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये जो रिएक्शन हुआ है इसको कहते हैं वर्ड इक्वेशन, क्योंकि हमने वर्ड्स लिखे हैं, जिंक लिखे हैं, सल्फ्यूरिक एसिड लिखा है, जिंक सल्फेट लिखा है और हाइड्रोजन लिखा है। यहाँ पर ये वाला एल एच एस वाला पार्ट जो कि रिएक्टेंट कहलाता है, इधर आर एच एस वाला पार्ट जिसको हम प्रोडक्ट कहते हैं, तो ये फाइनली पार्ट होता है। लेकिन इस चीज को हम क्या से लिखते हैं, जब हमें केमिकल इक्वेशन देना होता है तो उसके हम प्रतीक लिखते हैं, उसके सिंबल्स लिखते हैं। तो सिंबल्स कहने का मतलब जैसे मैंने जिंक बोला तो जेड एन लिख दिया, और सल्फ्यूरिक एसिड बोला तो एच टू एस ओ फोर दे दिया यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर अगर जो मैंने बोला कि रिएक्शन किया तो भाई Z N plus H two S O four react with क्या होगा, Z N S O four plus hydrogen gas निकलती है। तो ये आप लोगों का केमिकल रिएक्शन का फॉर्मेट होता है। और ये जो आप लोगों का पार्ट दिख रहा था ये आप लोगों का वर्ड इक्वेशन मिल रहा था, ठीक है। अब बात आती है कि जो केमिकल इक्वेशन होता है वो कैसे फॉर्मेट में हो रहा है। तो यहाँ आप देखेंगे ध्यान से केमिकल इक्वेशन के लिए, तो यहाँ पर मैंने लिखा है एक केमिकल के एक chemical reaction can be represented by chemical equation in involved use of a symbol of electrons and chemical reaction of react in the product with metallic of the physical state. कहने का सिंपल सा मतलब यही है। और जो कोई कोई भी केमिकल रिएक्शन हुआ है तो उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये समझना होगा कि उसमें कौन सी कौन सी चीज़ें यूज की गई हैं, उसके सिंबल्स लिखने होंगे। Then उसके बाद हम उसके स्टेट्स लिखेंगे कि वो सॉलिड में है, गैसियस पार्ट में है या लिक्विड फॉर्म में है, किस फॉर्मेट में है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखते the necessary conduct such a temperature pressure and any constant should be written and on arrow between reactant to product. कहने का सिंपल सा मेरे मतलब ये है कि जब भी हमारा केमिकल रिएक्शन कोई कोई केमिकल इक्वेशन होगा तो उसके लिए हमें टेम्परेचर का भी वैल्यू ध्यान में रखना कि कहाँ टेम्परेचर दिया जा रहा है, प्रेशर का भी ध्यान में देना कि हम प्रेशर दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, और साथ ही साथ हमारा कोई catalyst यहाँ यूज हुआ है कि नहीं हुआ है। catalyst करने का मतलब होगा, मान लीजिए हमने कोई भी catalyst यूज किया, एरो के ऊपर हम लोगों ने कोई पार्ट लिखते हैं, सी यू लिख दिया, एन आई दिया, पी टी दिया, कोई भी चीज़ लिखते हैं तो वो हम लोग का catalyst कहलाता है, ठीक है।
आगे देखिए यहाँ पर हमने एग्जांपल दिया है जो मैग्नीशियम का जो बर्न होता है, ठीक है, विथ एयर के प्रेजेंस में मैग्नीशियम का ऑक्साइड बनता है। तो आपको पता होगा कि, अ, मैग्नीशियम जो हो रहा है आपका, मैग्नीशियम को जो हमने ऑक्सीजन के प्रेजेंस में गर्म किया तो आप देख सकते हैं कि मैग्नीशियम ऑक्सीजन का मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया, ठीक है, लेकिन ये बैलेंस नहीं है। अब यहाँ पर आती है कि बैलेंसिंग जो इक्वेशन होता है उसको हम कैसे करते हैं, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जो बैलेंसिंग इक्वेशन है वो ध्यान समझिएगा यहाँ पर। तो law of conversion of mass, यहाँ कहने का मतलब आपने जो नाइन्थ में आप लोगों ने law of conversion of mass पढ़ा था, मतलब द्रव्यमान संरक्षण का नियम हिंदी में इसे कहते हैं, तो वो जो आप लोगों ने पढ़ा था वहाँ यही बात होती थी कि जो left hand side equal to right hand side, right hand side equal to left hand side, मतलब दोनों तरफ के तराजू के जो मान होते हैं या जो भी सीरीज होती हैं दोनों इक्वल बैलेंस में होंगे, समान होंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं matter can be neither to created nor dissolve in the chemical reaction. तो कहने का सिंपल सा मतलब है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यही चीज़ होगी, मैटर जो होता है वो कभी ना तो बदल सकता है, वेरिएबल होता है, ना तो घटता है, उसकी सेम होती है। लिखा है some number of element involved in the chemical reaction should be remain same to at reactant and product side. तो कहने का सिंपल सा मतलब है ये चीज़ें जो हम लोगों ने बताई है। अब देखो मैं सिंपल सा आपको बताऊं, जब भी हमें बैलेंसिंग इक्वेशन किया जाता है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, तो वहाँ हम लोग को जो यूज करने का मेथड दिया जाता है, सिंपली मेथड जो होता है, सिंपली बैलेंसिंग का जो मेथड होता है, सिंपल, सिंपलेस्ट जो बैलेंसिंग का मेथड वो तो कैसे कहते हैं hit, hit and trial method, ठीक है, हिट एंड ट्रायल मेथड या तो हिंदी में कहते हैं तुक्का मार भी, जैसा भी आप बोलो, ठीक है, हिट एंड ट्रायल मेथड भी यही होता है। फर्स्ट स्टेप में क्या होता है यहाँ पर देखिएगा, मान लीजिए हम लोग का ये रिएक्शन है, तो आप देखेंगे write a chemical reaction is draw boxes around around each formula, ठीक है, ईच फार्मूला जो आपको मिल रहा है, पहले आपको मिलना पड़ेगा यह जो आपका फार्मूला है, जैसे F E plus H two O gives करके मिला F E three O four plus H two यहाँ पर मिला है। तो यहाँ लिखा do not change any inside to ये बॉक्स। इस बॉक्स में पहले आपको पहला फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, आपको बॉक्सेस बना लेना है, इसके चारों तरफ ऐसे बॉक्स बना लीजिएगा, ठीक है। बॉक्सेस बनाने के बाद इसकी किसी भी फार्मूले में चेंजिंग नहीं करनी है, नो चेंजिंग। आगे देखिए सेकंड टॉपिक जो आप लोगों को मिला है, स्टेप स्टेप सेकंड में, सेकंड में मिला है कि count the number of atom of each element on both to the side of chemical reaction. तो यहाँ हम काउंट करने के लिए इसको यूज करेंगे कि जो हम लोग का एटम्स होता है, ईच एटम्स जो होंगे हमारे प्रत्येक जो भी एटम्स हैं उसमें बोथ साइड में, मतलब दोनों तरफ में कितने कितने केमिकल रिएक्शन में कितने कितने इक्वेशन में क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, उसको काउंट करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए हम लोग का रिएक्शन जो था उस रिएक्शन में हम लोग का एलिमेंट हम लिखेंगे पहले, तो एलिमेंट में आप देख पा रहे हैं एफ ई जो होगा वो कितने हैं, number of atoms of reactant side and number of reaction, uh, product side. तो प्रोडक्ट साइड में आप देख पा रहे होंगे एफ ई की वैल्यू, जैसा कि यहाँ देख पा रहे हैं, इससे पहले आपने देखा है, ठीक है, एफ ई की जो वैल्यू है वो एक होगा जो कि रिएक्टेंट में होगा, और प्रोडक्ट में एफ ई की वैल्यू थ्री हो जाती है। हाइड्रोजन की वैल्यू यहाँ दो होती है, हाइड्रोजन की वैल्यू यहाँ भी दो रहती है, ऑक्सीजन की वैल्यू यहाँ एक रहती है और ऑक्सीजन की वैल्यू यहाँ फोर हो जाती है। आखिर में जो हम लोग का थर्ड स्टेप होगा वो क्या होता है, जो इक्वल लिखा equalize, equalize the number of atoms of element which has maximum number by the putting in the form of its. यहाँ पर पहले करेंगे कि जो बहुत ही मैक्सिमम नंबर होगा, जो मैक्सिमम नंबर आपको यहाँ से मिल रहा है उसी मैक्सिमम नंबर का यूज करेंगे दूसरे साइड में, ठीक है। तो यहाँ आप देख पा रहे हो सबसे मैक्सिमम नंबर कितना है, यहाँ फोर मिल रहा है ना, उसी साइड को, क्योंकि वो वाटर के ड्रॉप्स में लगा हुआ है तो उसी साइड को यहाँ हम यूज करेंगे इस फॉर्मेट में। तो यहाँ देखिएगा हमने लिख दिया F E S F E है प्लस फोर एच टू यहाँ मैंने लिख दिया, यहाँ पर देख पा रहे हो। एंड सेकंड क्या करेंगे, जो थर्ड स्टेप हम लोग का ट्राई टू इक्वलाइज, मतलब हम प्रयास करेंगे जो इक्वली करने के लिए the same element the atoms of element और reactant the product side by the adding content to the form with its. कहने का सिंपल सा मतलब उसके बाद हम इस बेसिस पे कंप्लीट करने के लिए कोशिश करेंगे इक्वेशन को हम लोगों को यहाँ पर। तो यहाँ देख रहे हैं एफ ई थ्री होगा, एच टू ओ जो होगा आप लोगों का मिला वो फोर मिलेगा, और एफ ई थ्री ओ फोर यहाँ पर हाइड्रोजन भी आपको बैलेंस करने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पर होता है जो थर्ड फोर्थ स्टेप होगा, यहाँ पर देखेंगे तो लिखा now all the atoms of atoms of electrons are equal to both side. यहाँ पर आप देखेंगे जो चौथा, चौथा स्टेप होगा, उस चौथे स्टेप में आपका पूरा का पूरा इक्वेशन जो है वो बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। और जो पांचवा स्टेप है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पर आपको फिजिकल स्टेट लिखने होंगे जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के। तो यहाँ देखेंगे जो आप लोगों का स्टेट होते हैं वो इस तरह के स्टेट होते हैं। कहीं सॉलिड स्टेट हो तो यस लिखेंगे, लिक्विड स्टेट हो तो यल, यल लिखते हैं, ठीक है, और गैसियस स्टेट हो तो जी लिखते हैं, और एक्वस स्टेट हो तो ए क्यू लिखते हैं, यहाँ इसका सिंबल होता है। तो यहाँ एफ ई को देख पा रहे हैं सॉलिड स्टेट में है, और एच टू ओ जो कि गैसियस स्टेट में, क्योंकि ये देखो एक बात और भी है, स्पेशली जब आप थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे उसमें एफ ई का रिएक्शन एच टू ओ से होता है, वहाँ पर बताया जाता है, क्योंकि जो एफ ई एक होता है ऐसा एलिमेंट है जो भाप के साथ रिएक्शन करता है, मतलब गैसियस पार्ट के साथ इसके रिएक्शन करता है और जाकर बनाता है F E three O four जो कि सॉलिड स्टेट में होता है, और यहाँ हाइड्रोजन गैसें निकलती हैं और ये हो जाता है। तो फाइनली इस तरीके से होता है। फिर उसके बाद लिखा हुआ है छठा जो टॉपिक आप लोग का मिल रहा है, write necessary conduct to temperature pressure and catalyst of arrow about to above. यानी का मतलब सिंपल सा मतलब है कि जब हम लोग कोई यूज करते हैं तो सिक्स जो स्टेप होगा उसमें ये होगा कि हम टेम्परेचर दिए हैं, प्रेशर दिए हैं, क्या दिए हैं, वो एरो के ऊपर आप दिखा दो। तो यहाँ ऐसी कोई बात नहीं हुई तो हमने नहीं दिखाया। अब जो हम लोग का टॉपिक है वो हम लोग ये समझेंगे टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। तो यहाँ टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन में पहला जो रिएक्शन होता है वो देखिए, तो कहते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो आप देख पा रहे हो टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन में कौन सा रिएक्शन है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। फर्स्ट रिएक्शन आप लोग को मिल रहा है। तो the reaction in which two or more reactant combine to form a single product. तो यहाँ आप देख पा रहे हैं जब दो या दो से अधिक जो कंपाउंड है आप लोगों के मिलेंगे तो रिएक्टेंट आपको मिलेंगे, वो आपस में जाकर कंबाइन हो जाए। सिंपलेस्ट बात यही है कि मान लो आपका ये पार्ट है, छोटी सी पार्ट है, ये छोटे से पार्ट है, दोनों आपस में आकर कंबाइन होकर एक ही बना ले। मान लो ये ए और यहाँ प्लस बी करके कोई कंपाउंड है, यहाँ पर आकर में ए बी बन जाए तो वो कहलाता है कंबाइन रिएक्शन। यहाँ पर लिखे बर्निंग ऑफ कॉयल, मतलब जो हम लोग का कॉयल है उसको हम बर्न करना, ये भी हम लोग का कंबाइन रिएक्शन होता है। यहाँ पर देख रहे हैं कार्बन और ऑक्सीजन को हमने दहन किया, गर्म किया तो मिलेगा कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये आप लोगों का कॉम्बिनेशन रिएक्शन हुआ। और लिखा फॉर्म ऑफ वाटर, वाटर को भी जब हम लोग क्या करते हैं हाइड्रोजन गैसेस ऑक्सीजन गैसेस को दोनों मिला देंगे तो यहाँ देख लेंगे लिक्विड मिल गया एच टू ओ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ C A O plus H two O का रिएक्शन हुआ, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस एक्वस में मिला, जिसको कहते हैं स्किट, स्किट लाइम होता है, जिसे क्विक लाइम इसे कहते हैं, सी ए ओ को क्विक लाइम कहते हैं। तो यहाँ फाइनली आप ये समझ पाए होंगे।
फिर आपका टॉपिक आता है जो आता है एक्सोथर्मिक रिएक्शन। इसी में ही टॉपिक है, क्योंकि जब हमारा रिएक्शन होता है तो उसमें से कुछ रिएक्शन ऐसे होते हैं जो, अ, उसमें क्या करती हैं, बड़ी तेजी के साथ निकालती हैं, ठीक है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एक्सो का आपने नाम सुना होगा, मैंने आपको बहुत ही अच्छी तरीके से हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए खासकर मैंने बता दिया था कि इसका नाम एक्सो क्या होता है। मम्मी क्या करती है, घर में बर्तन मांजने के लिए एक्सो का यूज करती है, उसको रगड़ती है बर्तन पे, तो क्या होता है, ये एज्यूम कीजिए कि एक्सो कहने का मतलब वो जो बर्तन मांजने वाला है उसको क्या करते हैं, रगड़ती है, उसके बाद क्या होता है उसमें उसमें से रिलीज होती है। तो ऐसे ही सेम यहाँ पर है, उसमें यहाँ रिलीज होती है। तो reaction in which heat है related to along which formation of product, तो प्रोडक्ट की तरफ जो हीट है वो, अ, निकलेगा यहाँ पर, वही हम लोग का होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं जैसे कि आप लिखा है बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस, तो नेचुरल गैस होती है जैसे मेथेन, एथेन, प्रोपेन, जो आप लोगों का ये भी गैस है, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, octane, nonane, decane, जैसा भी आप बता लो, ये सभी की सभी जो गैसेस होती हैं ये आपकी जो बर्निंग और नेचुरल गैसें होती हैं। जो नेचुरल गैस है यही है, जैसे मान लीजिए मेथेन हम लोग का नेचुरल गैस है, इसमें हमने क्या किया, ऑक्सीजन को दहन करा दिया, तो यहाँ मिलेगा कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर के ड्रॉप्स, और यहाँ हीट निकलता हुआ मिलेगा। तो हीट यहाँ निकल रहा है, मतलब ये कौन सी रिएक्शन हो गई, एक्सोथर्मिक रिएक्शन हुआ। बच्चे कंफ्यूज रहते हैं भाई, जो हम लोग सांस लेते हैं ना, सांस की जो क्रिया होती है, मतलब respiration is also exothermic reaction, बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी क्वेश्चन में आ सकता है कि रेस्पिरेशन सिस्टम हम लोग का कौन सा रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एडिशन रिएक्शन, कॉम्बिनेशन रिएक्शन या डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, कोई भी पूछ सकता है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, इसलिए आप सीधे लगाइएगा एक्सोथर्मिक रिएक्शन, क्योंकि आप लोग एक्सोथर्मिक रिएक्शन इसको पढ़ा कैसे, या देखिए ध्यान से, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर मैंने बताया था ग्लूकोज होता है, ऑक्सीजन से रिएक्शन करके बनाता है C O two plus H two बनाता है, उसको एनर्जी रिलीज होती है। जब हम सांस लेने के बाद हम सांस को छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, वाटर के ड्रॉपलेट निकलता है, लेकिन कहीं ना कहीं एनर्जी भी निकलती है उस फार्मूले में, ठीक है। तो ये हो गया। सेकंड जो टॉपिक हम लोग का आता है जिसे कहते हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन। तो जो डीकम्पोजिशन रिएक्शन, इसको ध्यान से देखिएगा, तो the reaction which is क्या है, compound split into, into or more simplest substance is called decomposition reaction. तो सेम बात समझ लो यहाँ पर ध्यान से। तो डिकम्पोज का मतलब क्या है, डीकम डिकम्पोजिशन रिएक्शन का मतलब ही होता है, मतलब कोई बड़ा पार्टिकल है, जैसे मान लो ए पार्टिकल कोई हम लोग का रिएक्टेंट में, ये टूट करके ए प्लस बी में हो जाए, सेम समझो ना, डिकम्पोज होना, टूटना, विभाजित होना। तो अब टूटेगा कोई दो तरीके से, या तो हम टेम्परेचर दे दें या तो हम इसमें विद्युत प्रवाहित कर दें, तो इस प्रकार से वो इलेक्ट्रोलाइसिस कर दें तब भी टूट सकता है, या कोई और मेथड हम लोग यूज कर सकते हैं, प्रकाश की प्रेजेंस में रहते हैं, लाइट के प्रेजेंस में या सन के प्रेजेंस में रहते हैं, मतलब कोई भी फॉर्मेट हम ले सकते हैं। तो पहला फॉर्मेट हम लोग का जो मिल रहा है वो है थर्मल डिकम्पोजिशन। तो थर्मल डिकम्पोजिशन मतलब उसमें अपघटन इसकी हिंदी होती है, तो ध्यान से समझिएगा थर्मल डिकम्पोजिशन का कहने का मतलब क्या होता है। लिखा है when decomposition is the carried out by the heating, ऐसे रिएक्शंस कंडीशन होंगे जिसमें हीट करने की आवश्यकता हो, हीट मतलब गर्म करने की आवश्यकता हो। जैसे आप देख सकते हैं जो हम लोग का फेरस सल्फेट होता है जो कि सॉलिड स्टेट में होता है, इसको जब हम हीट करते हैं तो ये आपको मिलेगा फेरिक ऑक्साइड, मतलब F E two O three plus sulphur dioxide और प्लस सल्फर ट्राइऑक्साइड यहाँ पर आप लोगों को मिलती है, ठीक है। जो कि आपको देखिएगा ध्यान से, यहाँ पर देखेंगे जो F E S O four जो आप लोगों को मिल रहा है ये ग्रीन, ग्रीन होगा कलर का होता है, ठीक है, जो ग्रीन कलर का होता है। लेकिन आप देखेंगे जो एफ ई फेरस ऑक्साइड है ये भी रेडिश ब्राउन हो जाता है, रेडिश ब्राउन कलर का हो जाता है, हल्का भूरा रंग का हो जाता है यहाँ पर। तो ये आपको पता लगा लेता है कि भाई थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन यहाँ हुआ है।
यहाँ आप देख सकते हैं जो सी ए सी ओ थ्री है, जिसको हम लाइम स्टोन कहते हैं, इसको जब हम हम लोग हीट करते हैं, ठीक है, लाइम स्टोन को जब हम लोग हीट करते हैं तो सी ए ओ बनता है प्लस सी ओ टू बनता है, जिसको क्विक लाइम कहते हैं। तो क्विक लाइम यहाँ पर देख रहे हो सी ए ओ मिलता है, ठीक है, लाइम स्टोन को हमने गर्म किया, C A O plus C O two बन गया, मतलब सिंपल सा मतलब है ना, हीट कर दिया, ये रिएक्शन हो गया। सेकंड जो हम लोग का आता है जिसको होता है, जो हम लोग का इलेक्ट्रोलाइ इलेक्ट्रोलिट इलेक्ट्रो थर्ड जो हम लोग का होता है जिसको होता है इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन। तो इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन में वो क्या होता है, when decomposition is the carried out by the passing electrons electrics. तो कहने का मतलब है कि जब भी हम किसी भी कंपाउंड में इलेक्ट्रिक्स का प्रवाह करेंगे, इलेक्ट्रिक्स देते हैं, तो हम लोग का डिकम्पोजिशन, जैसे आप देख पा रहे हैं कि ये एच टू ओ के पार्टिकल्स हैं जिसमें हमने करंट प्रवाहित किया, इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित किया, इलेक्ट्रिक्स प्रवाहित किया, ठीक है, करंट प्रवाहित किया, तो करंट प्रवाहित करने के बाद क्या हुआ, एच टू और ओ टू में ये कन्वर्ट हो गए। तो यहाँ आप फिगर को ध्यान से देखिएगा, फिगर से आप समझ जाओगे इस बात को, ठीक है, ध्यान समझना। यहाँ हम लोग के पास जो हम लोग का मिलेगा जो है प्लास्टिक मग है, हम लोग का प्लास्टिक का एक मग होता है। और इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो ग्रेफाइट की एक रॉड मिलेगी, ठीक है, और यहाँ आप लोगों को मिलेगा जो कि रबड़ का स्टोव लिखा है यहाँ पर मिलता है, ये दोनों के दोनों, ठीक है, ग्रेफाइट की जो रॉड मिल गई। उसके बाद एक पार्ट जो होगा जिसपे स्विच मैंने लगा दिया यहाँ पर, और एक एनोड कर दिया, एक कैथोड कर दिया, उसके बाद यहाँ बैटरी लगा दिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ आप ध्यान से समझिएगा, जो एनोड होता है वो ऑक्सीजन की तरफ, देखो ऑक्सीजन क्योंकि माइनस चार्ज रखता है, ये भी हम लोग का प्लस चार्ज वाला होता है, तो ये इसकी तरफ अट्रैक्टिव होगा और यहाँ से बुलबुले निकलना शुरू होता है। तो ऑक्सीजन गैस यहाँ से निकल जाती है एनोड की तरफ से, लेकिन ऐसा तब होगा जब की को बंद कर दिया, ठीक है, यहाँ पर छह वोल्ट का बैटरी लगा दिया जिससे यहाँ इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे और ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से निकल के यहाँ से जाते हैं, उसके बाद ये पूरा का पूरा प्रोसेस हो पाता है। तो यहाँ से मतलब एनोड से क्या होता है, ऑक्सीजन की वैल्यू निकलती है और कैथोड से जो हाइड्रोजन की वैल्यू यहाँ से निकलती है। तो कहने का सिंपल सा मतलब मेरे ये है कि जो हाइड्रोजन होता है वो इस पार, जो हाइड्रोजन होता है वो इस फॉर्मेट मिलता है, मतलब कैथोड से हाइड्रोजन निकल जाता है, ठीक है, और एनोड से जो मिलता है, एनोड से हम लोग का ऑक्सीजन निकलता हुआ मिलता है। तो यहाँ पर दो फॉर्मेट हो गया जिसके कारण ये इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन हो पाया, ठीक है। और फिर तीसरा जो हम लोग का टॉपिक आता है जिसको कहते हैं, जिसको कहते हैं फोटोलिटिक, फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि when decomposition is the carry out in the presence of sunlight, ऐसी रिएक्शन जो होंगे जो ऐसा डिकम्पोजिशन जो कि कैरिड करे सनलाइट से, सनलाइट से ये अपने आप को क्या करेगा, डिसोसिएट करेगा, तोड़ेगा। तो जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने एक रिएक्शन दिया है जिसे AgCl कहेंगे, ठीक है, NCERT का पेपर में बता रहा हूँ, ठीक है। AgCl को जब हम सनलाइट में रखते हैं तो Ag और Cl2 अलग हो जाते हैं, ठीक है, गैसेस पार्ट होता है। जैसे AgBr को हमने रख लिया तो यहाँ सनलाइट में रख लिया, Ag और Br अलग हो जाता है, तो यहाँ पर सनलाइट के प्रेजेंस में होगा। तो यहाँ पर लिखा है above reaction is the use of black and लिखा है व्हाइट फोटोग्राफी। तो ध्यान समझो, जो हम लोग का ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी होता है, जो कि फोटोग्राफी एक प्रिंटिंग होती है, ठीक है, वहां इसका यूज किया जाता है। मतलब सेम पार्ट पहले हम लोग का क्या होता था, पहले रील निकलते थे, उसके बाद उस रील को रखा जाता था, फिर वहां से फोटो बनते थे लंबे चौड़े, तो वहां उसका यूज होता है, ठीक है, इन सभी सोल्यूशंस का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जो हम लोग का होता है, जो हम लोग का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है जिसको कहते हैं Endothermic Reaction। ध्यान से समझो, एंडोथर्मिक, एंडो मतलब क्या, अंदर आ जाना, आ जाओ भाई आ जाओ, Endothermic Reaction. तो ऐसे नाम है Endothermic Reaction. क्या होता है, the reaction which the required energy in the the form of heat, heating and electrolytic, तो the back reactant are the core endothermic reaction. तो कहने का सिंपल सा मतलब है ऐसी रिएक्शन जिसमें क्या करने के लिए, किसी भी रिएक्शन को कराने के लिए हमें हीट को देना पड़े। जैसे एग्जांपल मैंने दे दिया, मैंने नाइट्रोजन ले लिया और उसके बाद मैंने क्या किया, ऑक्सीजन से रिएक्शन करवाया, तो यहाँ पर क्या करना है, मुझे हीट देना पड़ेगा। तो मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ हीट, ठीक है, ठीक है, ये हीट देना पड़ेगा। जब मैं इसको हीट दूंगा तो यहाँ पर आपको मिलेगा एन ओ, एन ओ मिलेगा। तो एन ओ क्या होगा, एक प्रकार का ये पार्ट होता है एन ओ, नाइट्रिक ऑक्साइड होगा। तो मेरे कहने का सिंपल सा मतलब, इस चीज़ को हम मेजर कर सकते हैं किसी भी, क्योंकि देखो आपको पता है कोई ग्रास होता है, जो घासें होती हैं जो उग जाती हैं, ठीक है, उसके लिए हम कभी यूरिया देने नहीं जाते या नाइट्रोजन कोई पदार्थ नहीं देते, क्योंकि पता है कि नाइट्रोजन पदार्थ वायुमंडल में होता है। वो नाइट्रोजन पदार्थ क्या करता है, वो जो, जो हमारा, हमारा अर्थ है उसके जो अराउंड में घूमता रहता है, तो ऑक्सीजन के वजह से वो रिएक्शन करता है, हीट भी मिलता है, क्योंकि आपको पता है सनलाइट उसे मिलती है, जिसके कारण से वो धीरे धीरे जो हम लोग का सांस होती है, मिट्टी होती है, उसके नीचे बैठ जाता है उससे, और उसके बाद बैठने के बाद धीरे धीरे उसका अंश जो होता है उसके जड़ों में जाता है, जड़ों में जाने के बाद धीरे धीरे क्या होता है उसकी ग्रोथिंग हो जाती है, इसलिए हम उसे खाद कभी नहीं देते। मतलब बहुत से ग्रास उगाए भी जाते हैं, लेकिन कोई ग्रास ऐसे होते हैं जिसको उगाया नहीं जाता, वो धीरे धीरे अपने आप बढ़ता है, ठीक है, उसकी ग्रोथिंग होती है। थर्ड जो हम लोग का होता है जिसको होता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। देखो भाई डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से पहले आपको रिएक्टिविटी सीरीज याद होनी चाहिए। रिएक्टिविटी सीरीज क्या होता है इसके बारे में मैंने सेपरेट वीडियो एक बना दिया, अच्छी तरीके से वीडियो मैंने बताया था आप लोगों को, वैसे भी डिकम्पोजिशन रिएक्शन पूरी रिएक्शन मैंने बता दिया ऑलरेडी, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, मैं आई बटन पे दे दूंगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक हो जाएगा, वहां से आप देखोगे तो अच्छे से समझ पाओगे। या मैं फाइनली आपका पूरा चैप्टर बता रहा हूँ, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है इसको ध्यान देखो, तो लिखा है the chemical reaction in which more reactive element displace less reactive element from its salt solution. तो कहने का सिंपल सा मतलब यही है, जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता है, डिकम्पोज डी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है, सॉरी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो हम लोग का होता है वो क्या होता है, जो मोर रिएक्टिव एलिमेंट होते हैं वो लेस रिएक्टिव एलिमेंट को क्या होते हैं, एलिमिनेट कर देते हैं, हटा देते हैं, डिस्प्लेस कर देते हैं और अपनी जगह पर आ जाते हैं। क्यों ऐसा हो पाता है? क्योंकि उनकी रिएक्टिविटी अलग है। जैसे यहाँ एफ ई को देखो, सी यू को देखो, तो एफ ई जो होता है सी यू से ज़्यादा मोर रिएक्टिव है, तो ये इसको हटा देगा और इसकी जगह पर आ जाएगा, तो यहाँ बनाता है F E S O four और सी यू अलग हो जाता है। तो ये होता है जो होता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। मतलब सेम समझो ना कि जैसे आप कह दो कि भाई साहब हट जाओ सीट पे से, मैं आपके सीट पे बैठने वाला, सेम वही रिएक्शन है। तो यहाँ हो गया रिएक्शन। आगे देख सकते हो यहाँ पर मैंने लिया है एक और रिएक्शन लिया है the iron of a because wind, जो आप लोग का है, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो। जैसे मान लीजिए मैंने जिंक ले लिया और सी यू एस ओ फोर लिया, जिंक सल्फेट यहाँ पर बनेगा, सी यू बनेगा। क्यों? क्योंकि यार जिंक जो होता है कॉपर से टॉप पे आएगा। जब आप लोग एक्टिविटी सीरीज देखोगे तो वहाँ आप समझ जाओगे कि कौन मोर रिएक्टिव है कौन लेस रिएक्टिव है, वहाँ से आप समझ जाओगे। तो आपको पता है जिंक जो होता है वो मोर रिएक्टिव एलिमेंट है और जो हम लोग का सी होता है वो लेस रिएक्टिव एलिमेंट है, इसलिए ये इसको एलिमिनेट कर देगा, ये हटा देगा और यह बन जाता है Z N S O four plus C U यहाँ पर मिल जाता है। फाइनली आगे जो हम लोग का चौथा रिएक्शन होता है, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जो होता है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो जो हम लोग का डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है वो क्या होता है, इसको ध्यान से देखिए।
तो यहाँ आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर लिखा है the reaction जो आप लोग का the reaction in which a new compound are formed by the जो लिखा है natural exo exchange of ion between two compounds. तो सेम कहने का मतलब होता है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के लिए सेम एग्जांपल होना चाहिए कि आयंस का एक्सचेंज होना चाहिए। तो आयंस हम लोग के हैं वो एक्सचेंज पार्ट में होने चाहिए। अगर जो आयंस का एक्सचेंजिंग होगा तो वही हम लोग का डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का कारण बनेगा। यहाँ पर देख लो जैसे N two S O four है तो N two S O four जो आयनाइज होगा तो बोला N two N A plus होगा और S O four minus two charge होगा। B A S O four होगा, B A plus two charge होगा, सी एल माइनस वन होगा। तो आपस में आयंस का एक्सचेंज कर लो, ये माइनस वाला इसके तरफ आएगा, ये प्लस वाला इसकी तरफ जाएगा, सेम वही बात है। तो यहाँ बनाएगा बी एस ओ फोर हो गया, एन ए सी एल बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ आप देख पा रहे हो जो सोडियम सल्फेट है वो जो है बेरियम क्लोराइड जो आपस में रिएक्शन करके बनाता है बेरियम सल्फेट और मिलता है सोडियम क्लोराइड। ये हम लोग हमको हम लोग का होता है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे, तो यहाँ पर लिखा है, ठीक है। और फिर आता है लास्ट जो हम लोग का टॉपिक होता है यहाँ पर मिलता है। उसके बाद देखिएगा ध्यान से, और फिर आता है इसमें से जो हम लोग का प्रेसिपिटेट रिएक्शन भी होता है। प्रेसिपिटेट रिएक्शन सिंपल सा वही है कि जो अवक्षेप बना देता है। देखा वही भी बात जो मैंने बेरियम सल्फेट दिया वो भी हम लोग का दिखा नहीं द जो लिखा white precipitate of B S O four formed so is the called precipitate reaction. कभी प्रेसिपिटेट रिएक्शन भी पूछ लेता है बच्चे कंफ्यूज की सर पढ़ाया नहीं, सिर्फ प्रेसिपिटेट रिएक्शन भी वही है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो आप लोग पढ़े हो ना, इसमें से आप लोगों ने जो पढ़ा ये चीज़ें, ठीक है, इसमें से ये चीज़ें जो आप लोगों ने पढ़ी ना, ये बी एस ओ फोर जो बैठा है तो ये भी आपका अवक्षेप भी तो बनाया, ये भी हम लोग का जो पार्ट हो गया वो अवक्षेप बनाया है, मतलब प्रेसिपिटेट बनाया, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग का पांचवा रिएक्शन आता है जिसको कहते हैं ऑक्सीडेशन रिडक्शन। ये इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको ध्यान से समझिएगा। फर्स्ट समझेंगे ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन के लिए क्या कंडीशन होना चाहिए, ये हम लोग का ओल्ड कॉन्सेप्ट होता है। ओल्ड कॉन्सेप्ट पर ही हम बात करेंगे क्योंकि ओल्ड कॉन्सेप्ट आपके सिलेबस में दिया है, मॉडल के बारे में बाद में बात कर लेंगे, कोई बात नहीं है। तो यहाँ ओल्ड कॉन्सेप्ट में ये होता है कि क्या होता है, the add of जो hydrogen, the add of oxygen to substance, the removal of hydrogen from substance. तो कहने का सिंपल सा मतलब है किसी भी सबस्टेंस में ऑक्सीजन का ऐड होना मतलब उस तत्व, उस एलिमेंट का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। किसी भी तत्व में, किसी भी एलिमेंट्स में ऑक्सीजन का ऐड होना तो वो क्या कहलाता है, कॉम्बिनेशन, मतलब सॉरी ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहलाता है। और किसी भी एलिमेंट्स में जो हाइड्रोजन का रिमूवल होना, हाइड्रोजन का निकलना, वो भी हम लोग का कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहलाता है। तो सिंपल सा मतलब है, मेरे कहने का सिंपल मतलब कोई इंसान जो है, कोई भी इंसान रिच हो जाए तो क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम लोग का एन ए है, एन ए है वो एक इलेक्ट्रॉन निकाल करके बनाता है एन ए प्लस, और प्लस एक इलेक्ट्रॉन क्या करता है, निकाल देता है यहाँ पर, ठीक है। तो वो जो एन ए प्लस बना, धनी बन रहा है ना, वो अपने आप को रिच बना रहा है। तो रिच होना मतलब ऑक्सीडेशन, और अगर जो रिच नहीं होकर पुअर हो जाए तो वो आप लोग का क्या करता है, रिडक्शन रिएक्शन कहलाता है। आगे देखिए और भी बातें हैं यहाँ पर, जैसा आप देख पा रहे हैं रिडक्शन के लिए मैंने क्या क्या पॉसिबिलिटी लिया है, वो ये लिया है add of hydrogen of substance, कोई भी सबस्टेंस में हाइड्रोजन ऐड होना चाहिए। The removal of oxygen of form substance, किसी भी सबस्टेंस के ऑक्सीजन रिमूव होना चाहिए। तो यहाँ फॉर्मर जैसा आप रिएक्शन पे देख पा रहे हो, C U plus C U O hydrogen के साथ रिएक्शन करके ऐसा बना है। तो यहाँ पर देख पा रहे हो फॉर्म आप, यहाँ सी यू है जो कि चार्ज में है, प्लस टू के प्लस वन के चार्ज में है, माइनस टू के चार्ज में, यहाँ पर ये प्लस टू के चार्ज में, माइनस टू के चार्ज में, यहाँ हाइड्रोजन पे जीरो चार्ज है, यहाँ सी यू पे जीरो चार्ज हो रहा है, यहाँ पर प्लस वन चार्ज इसका होगा, माइनस टू चार्ज इस पे होगा, ठीक है। तो यहाँ इस प्रकार का चार्ज यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है, मतलब यहाँ जो सी यू मिल रहा है वो प्लस टू के चार्ज में होगा, कार जो ऑक्सीजन में माइनस टू के चार्ज में, हाइड्रोजन यहाँ जीरो के चार्ज में है, यहाँ भी ये जीरो के चार्ज में है, ठीक है, जीरो के चार्ज में है, और ये आपको मिल रहा होगा जो आप लोगों को प्लस वन के चार्ज में, ये माइनस टू के चार्ज में मिल रहा है। तो यहाँ देखो कि सी यू से सी यू यहाँ पर मिला लो, सी यू के प्लस टू से जीरो हो रहा है, मतलब इसका हो रहा है रिडक्शन, ये आपको रिडक्शन मिलेगा जैसा कि आप देख पा रहे हो, ठीक है, यहाँ रिडक्शन का फॉर्मेट देख पा रहे हो, ठीक है। और यहाँ हाइड्रोजन को देख लो कि जीरो से लेकर क्या बना, प्लस वन बना, मतलब इसका हो रहा है ऑक्सीडेशन। तो सिंपल सा मतलब ये रिएक्शन आप लोगों का मिला। तो यहाँ पर देख सकते हैं this reaction Cu is the reduce of Cu plus, uh, Cu and H2 of oxidized to, uh, to H2O. So, uh, oxidation and reduction taking place together in the redox reaction. इसी रिएक्शन को क्या कहते हैं, Redox reaction भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट रिएक्शन है Redox reaction. मैंने ऑलरेडी बहुत अच्छी वीडियो बनाई है, उसको भी जाकर देखिएगा, आप समझ जाओगे। अब आता है बात की गया भाई जो हम लोग अभी तक टॉपिक पढ़े हैं उसका इफेक्ट क्या पड़ेगा ऑक्सीडेशन ऑफ डेली लाइफ। हमारे डेली लाइफ में इन सब चीज़ें हैं, इनका क्या रिएक्शन, किसी भी रिएक्शन का हमारे डेली लाइफ में क्या इफेक्ट भी पड़ता है, चलो देख लेते हैं। तो पहला इफेक्ट जो पड़ता है वो हम लोग का पड़ता है कोरेशन, मतलब संक्षारण। कोरेशन क्या होता है ये आप लोग देखिएगा, when the metal, यहाँ पर देखिएगा, when a metal the expressed to substance such as mo-, moisture, acid, it's for sometimes a large of hydroxide oxide is formed which mix to a metal and the hence metal is the said to a corrosion. कहने का सिंपल सा मेरे मतलब है किसी भी मेटल्स को अगर जो आप देखोगे कोई भी सबस्टेंस से मिलकर बना हो वो, तो अगर जो मॉइस्चर की कंडीशन में है या कोई भी एसिड उसके ऊपर पड़ा है तो धीरे धीरे क्या होगा उसके अंडर पार्ट्स में जो होंगे वो जंक्स की पॉसिबिलिटी आ जाएगी, जंक्स लग जाएंगे उसमें, रस्टिंग हो जाएंगे, ठीक है। तो वो आपका जम्स जो लग जाता है वो कोरेशन होता है, मतलब वो जो मेटल होगा उसका कोरेशन हो जाता है, वो कोरोडाइज हो जाता है, ठीक है, मतलब वो संक्षारित हो जाता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या एक चीज़ है और इंपॉर्टेंट है, तो ये देखिएगा रस्टिंग ऑफ आयरन जो है black constant to the silver and the green constant of the copper are the example of the corrosion. तो आप देख सकते हैं जब आयरन होता है, कोई भी आयरन का पार्ट होता है, जब उसकी कोरेशन होते हैं तो उसका जो र-, कलर हो जाता है वो कैसा हो जाता है आपको पता होगा। आयरन का कलर कैसा हो जाता है, भूरे रंग का हो जाता है, ठीक है, रेडिश ब्राउन हो जाएगा। और ब्लैक, अ, कलर का जो होता है, सिल्वर जो होता है उसके ऊपर जो उसका जो कोरेशन होता है वो ब्लैक कलर का हो जाता है। आपने मम्मी को घर में पायल पहनते हुए देखा होगा, वो धीरे धीरे देखो जो मॉइस्चर के कंडीशन में आने के बाद उसका जो कलर होता है वो कैसा हो जाता है, आपको पता होगा कि जो पायल के बगल में होता है वो कैसा हो जाता है, वो काले काले रंग का हो जाता है ना। तो आप सेम समझ सकते हो कि जो सिल्वर होता है, मतलब जो सिल्वर का पार्ट होता है वो कहीं ना कहीं जो कोरेशन जब उसका होता है वो ब्लैक हो जाता है, ठीक है। एंड मैंने कहा ग्रीन कंटेंट और कॉपर are the express, तो कॉपर की बात कर लें, कॉपर का जो बर्तन होता है वो धीरे धीरे उसके अंदर जो होता है वो ग्रीन कलर का उसके बगल में लगने लगता है, ठीक है। तो ये आपके कोरेशन के एग्जाम्पल्स हो गए, कोरेशन का पार्ट्स हो गया। Corrosion can be the product the, uh, galvanization of the electrolysis the plating. तो ये मैंने बात लिख दी थोड़ी सी। उसके बाद ध्यान समझिएगा जो हम लोग का रेसिडेंसी होता है, सेकंड टॉपिक होता है रेसिडेंसी, ये हम लोग का होता है, देखो इसे कहते हैं विकृत गंधिता, हिंदी में इसका नाम है।
तो यहाँ पर लिखा है the oxidation of fat and oils when express to air is known as residency, it leads to bad smell and the bad taste of food. कहने का सिंपल सा मेरे मतलब है, कहीं भी अगर जो आप कोई भी फैटेबल पार्ट है या कोई भी ऑयलेजेबल पार्ट है, किसी में ऑयल्स पार्टिकल्स लगे हों या कोई भी फैटेबल पार्ट जिसमें वसाएँ पार्ट हों, तो उन सभी में क्या होता है कि जो एयर के प्रेजेंस में, जो एयर होता है उसके प्रेजेंस में क्या होता है, धीरे धीरे वो रिएक्शंस करते हैं जिससे उसका क्या हो जाता है, ऑक्सीडेशन हो जाता है। उस प्रेजेंस में जो उसका स्मेल हो जाता है वो बहुत ही बैडनेस स्मेल आती है, और जो उसका टेस्ट हो जाता है फूड का ना, वो बहुत ही बेकार हो जाता है, बैड टेस्ट हो जाता है। अगर जो आपने चिप्स को देखा हो, क्योंकि तेलीय पदार्थ होता है, ऑयलेजेबल पार्ट होता है, अगर जो उसमें कहीं ना कहीं एयर पास हो गया तो एयर पास होने के कारण उसका जो कलर है और जो उसका स्मेल है और जो उसका जो स्वाद होता है वो सभी खत्म हो जाता है, उसका टेस्ट खत्म हो जाता है, बेकार सा लगने लगता है, उसका स्मेल भी खराब होता है। यही क्रिया कहलाती है रेंसीडेसी। ये आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। रेंसीडेसी के लिए यही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक बात और भी बता दूं कि तो करते क्या है, जो चिप्स का पैकेट होता है उसमें इसी कारण के लिए ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड किसी भी गैसेस को नहीं भरते हैं, नाइट्रोजन गैस को भर दिया जाता है, सस्ता भी पड़ता है उनको लिए और आराम से भर दिया जाता है, जिससे उसका जो कोरेशन की क्रिया है वो नहीं हो पाती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मेथड ऑफ जो आप लोगों को मिल रहा है यहाँ पर, मेथड ऑफ प्रोबेट रेसिडेंसी। रेसिडेंसी के लिए क्या हो सकता है, अगर जो उसको बचाना तो क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिएगा। तो यहाँ पर लिखा है by the adding of anti antioxidant. अगर जो आपको उसको बचाना है तो आप एंटीऑक्सीडेंट कहीं लगा दीजिए, जैसे कि ये नाइट्रोजन गैस को उसमें भर दीजिए या किसी और पार्टिकल्स को उसको भर दीजिए, जैसे बेकिंग पाउडर या कोई भी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको आप भर दीजिए या लगा दीजिए उसके ऊपर, जिससे ये जो रेंसीडेंसी की क्रिया है वो ना हो पाए, ठीक है। और आप देखिए keeping food in the air together of the contain, मतलब अगर जो आप देख रहे हो कोई भी फूड ले रहे हो तो उसको एयर के प्रेजेंस में थोड़ा कम रखो, ठीक है। Replace the air the by the nitrogen, आपको पता है कि रिप्लेस करते हैं एयर को और नाइट्रोजन गैस को उठा के भर देते हैं उसमें दबा कर, ठीक है। और रिफ्रेशिंग ऑफ जनरेटर, मतलब अगर जो आपको उसको रखना है तो उसको रिफ्रेश करना पड़ेगा, ताज़ा रखना। तो फाइनली ये तो पार्ट हो गया। अब आपके लिए कुछ वर्क है, आप इस वर्क को करके हमको बताइएगा। जो आप लोगों का ये वर्क मिल रहा है वो ये मिल रहा है, आप लोगों को इस रिएक्शन को देखना है और ये कौन सा रिएक्शन इसको बताना है। जो आप लोगों को तीसरा टॉपिक मिल रहा है ये आपको देखना पड़ेगा, होमवर्क है आपका कि आप कौन सा रिएक्शन इसको आपको बताना है, ठीक है। और ये आप लोगों को जो चौथा टॉपिक मिल रहा है ये आपको रिएक्शंस मिलना है और इस रिएक्शन को पहचान करके लिखना है। और यहाँ पर आपको ये रिएक्शन सभी बैलेंस भी करने हैं, बैलेंस तो आपको मिल रहा है ऑलरेडी, यहाँ पर आपको हर बातें समझ में आई हैं। तो फाइनली कमेंट कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को।